नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। देश की जानी मानी कवयित्री हैं अनामिका जैन अंबर, जिनको कविता में जरा सी भी रुचि है, जिनको साहित्य में जरा सी भी रुचि है, वो इस नाम से बखूबी परिचित होगा। और अनामिका जैन अंबर के लाखों मुरीद हैं इस देश में, उनकी कविताओं के लाखों मुरीद हैं इस देश में। सोनपुर मेले में आमंत्रित किया गया था एक कार्यक्रम में, लेकिन प्रशासन पर आरोप है कि अनामिका जैन को काव्य पाठ करने से रोका गया, कविता नहीं पढ़ने दी पढ़ने दिया गया। अनामिका जैन अंबर ने यह आरोप लगाया कि वो राष्ट्र की बात करती हैं और ये पसंद नहीं आया। वहां अधिकारियों ने यह कहा कि ऊपर से आदेश है। ये इस मामले ने अब तूल पकड़ लिया है। अनामिका जैन अंबर के आरोपों के बाद, इस पूरे घटनाक्रम के बाद बिहार की राजनीति का तापमान चढ़ गया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी इस पूरे विवाद में कूद पड़ी है। भारतीय जनता पार्टी इस पूरे मामले को लेकर भी नीतीश कुमार पर हमलावर है। पहले बीजेपी के कई बड़े नेताओं की तरफ से बयान आए और उसके बाद मोर्चा संभाला बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने। सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि महागठबंधन ने महिला कवि पर तानाशाही दिखाई है। उन्होंने यह भी कहा है कि जो कलंक लगा है उसको भाजपा मिटाएगी। अनामिका जैन अंबर को बीजेपी सम्मानित करेगी। अनामिका जैन अंबर इस वजह से भी चर्चा में रही हैं कि जब 2022 के यूपी बिहार यूपी विधानसभा चुनाव में नेहा सिंह राठौर ने यह गाना गाया कि यूपी पर काबा, और एक तरह से यूपी की सरकार उनकी नीतियों पर सवाल उठाया अपने गाने के जरिए, सीएम योगी की नीतियों पर सवाल उठाया, उन पर तंज कसा, तो अनामिका जैन अंबर ने ही बीजेपी की तरफ से मोर्चा संभाला था और उन्होंने ये गाया था यूपी में बाबा। तो अब बीजेपी ये भी आरोप लगा रही है कि नीतीश कुमार सीएम योगी की जो लोकप्रियता है उससे घबरा गए हैं। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा है कि सोनपुर मेला में कवयित्री अनामिका अंबर को काव्य पाठ करने से रोककर दिनकर की धरती पर हिंदी कविता, स्त्री और अभिव्यक्ति की आज़ादी जैसा तिहरा अपमान किया गया है। भाजपा जल्द ही अनामिका अंबर के काव्य पाठ का आयोजन कर उन्हें सम्मानित करेगी। अनामिका ने उत्तर प्रदेश में अपराधियों, देश विरोधी ताकतों और हर तरह के माफिया पर कानून के शासन का बुलडोजर चलाने वाले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रति जन भावना को वाणी देने वाले कुछ गीत लिखे हैं, जिसे जेडीयू और महागठबंधन बर्दाश्त नहीं कर सका।
ये आरोप भारतीय जनता पार्टी का है, सुशील कुमार मोदी का है। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही, इस पूरी खबर में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।